नमस्कार दोस्तों, NK Monitor चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आचार्य chanakya ने अपने नीति शास्त्र में पुरुषों को समझाते हुए बताया है कि महिलाओं के प्रति सम्मान और आदर का भाव रखना बेहद जरूरी है। chanakya niti में कलयुग का वर्णन करते हुए बताया गया है कि इस युग में मनुष्य के अंदर व्यभिचार की भावना बढ़ेगी और लोग ऐसे संबंध भी बनाएंगे जो मर्यादा के विरुद्ध होगा। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए आचार्य chanakya ने कहा है, इन चार रूप में मौजूद स्त्री का कभी भी अनादर नहीं करना चाहिए और इन पर कुदृष्टि भी नहीं डालनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। दोस्तों, आचार्य chanakya कहते हैं, पुरुष को जन्म एक स्त्री ही देती है। जीवन देने के कारण स्त्री जगत जननी कहलाती है। इसलिए पुरुष को हर स्त्री के साथ व्यवहार करते हुए संयम बरतना चाहिए। साथ ही पत्नी के प्रति वफादार रहना चाहिए। जीवन में कुछ महिलाएं ऐसी होती हैं जिन्हें मां के समान दर्जा प्राप्त होता है। दोस्तों, जन्म देने वाली मां के बारे में हम सभी जानते हैं। सभी के जीवन में मां का महत्व होता है और हम जानते हैं कि मां के सहयोग के बिना हम बचपन में कुछ कर ही नहीं सकते। आज भी जब हमें कोई दुख होता है तो माँ हमेशा हमारे साथ खड़ी होती है। जब दुनिया में हर कोई साथ छोड़ देता है, माँ तब भी अपने बच्चे का सहारा होती है। जन्म देने वाली माता के अलावा चार और महिलाएं भी माँ के समान होती हैं। दोस्तों, राजा की पत्नी को सदैव माता की तरह ही सम्मान देना चाहिए, ऐसा आचार्य chanakya ने कहा है। लेकिन आज के समय में राजशाही हमारे देश में नहीं है। ऐसे में हमें अपने गांव, शहर और राज्य का मुखिया ही राजा समान होता है, क्योंकि वो अपने क्षेत्र की सुरक्षा के लिए उत्तरदायी होता है और उनकी पत्नी माता समान। अपने से वरिष्ठ लोग भी राजा के समान होते हैं। इनकी पत्नी के प्रति भी आदर रखना चाहिए। दोस्तों, आज के समय में शिक्षा स्कूलों में मिलती है। पहले जमाने में गुरुकुल होते थे। आचार्य chanakya ने कहा है कि गुरु की पत्नी भी माता के समान होती है। इनके लिए मन में कभी भी दुर्व्यवहार की भावना ना लाएं। दोस्तों, हमारे समाज में मित्र अथवा दोस्त की पत्नी को भाभी कहने का चलन है और हमारी संस्कृति में भाभी को माँ के समान दर्जा दिया गया है। आचार्य chanakya ने मित्र की पत्नी को माँ के समान सम्मान का अधिकारी बताया है। भूल कर भी उनके बारे में बुरे ख्याल मन में नहीं लाने चाहिए।
दोस्तों, विवाह के समय लड़कियों से कहा जाता है कि आज के बाद तुम्हारी सास ही तुम्हारी माँ है। उन्हें सदैव वैसा ही स्नेह और सम्मान देना चाहिए जैसा अपनी माता को देती रही हो। ये बात पुरुषों पर भी उसी तरह से लागू होती है। उनके लिए भी पत्नी की माता माँ के समान ही होती है। आचार्य chanakya कहते हैं, स्त्री हो या पुरुष, अपनी सास को माता की तरह ही सम्मान देना चाहिए। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।